ओम शांति। आपका प्रश्न है, काया कल्प वृक्ष समान बड़ी होगी कैसे? क्या होता है कल्प समान बड़ा होना? काया कल्प तरु हो जाएगी, ये भक्ति मार्ग में भी कहा जाता था, परंतु वो जानते नहीं थे कि काया कल्प तरु होगी तो कैसे होगी, क्या होगा। मैंने भी भक्ति मार्ग में कभी इसके बारे में विचार नहीं किया था। आप परमपिता परमात्मा ने आकर बहुत अच्छी तरह समझाया। इस बात को हमें समझना है, काया कल्प तरु होना क्या होता है। इसको समझने के लिए हम कल्प के बारे में जरूर जानेंगे कि आखिर ये कल्प होता है तो क्या होता है। कल्प कहा जाता है सतयुग, त्रेता, द्वापर, कलयुग, इन चारों युगों को। चारों युगों को कल्प कहा जाता है, जिसको शब्द के रूप में हमारे पास बाबा ने दिया मनुष्य सृष्टि का कल्प वृक्ष। जहां ये शब्द हमें मिलता है कि ये मनुष्य सृष्टि का कल्प वृक्ष है, ये मनुष्य सृष्टि का कल्प वृक्ष है, सृष्टि रूपी कल्प वृक्ष। इस बात को हमें बहुत ध्यान से समझना है कि सृष्टि रूपी कल्प वृक्ष से हमारे जीवन का क्या संबंध है, शरीर का क्या संबंध है। ये कल्प वृक्ष एक कल्प का वृक्ष दिखाया है। एक कल्प में ये कैसे कैसे सारी आत्माएं आती हैं और धीरे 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 बढ़ते बढ़ते ये एक वट वृक्ष बन जाता है। अब यहां एक आत्मा को लेंगे, ये पूरे कल्प का, पूरे चारों युगों का कैसे कैसे आत्माएं आई। अब आत्मा के शरीर का संबंध इन सब के साथ कैसे हो सकता है? परंतु यहां सिर्फ आत्मा एक, तो उस आत्मा का शरीर भी एक। आत्मा जो सतयुग में आई पहले पहले जन्म में आई, हम कृष्ण की ही आत्मा को ले लेते हैं तो उससे हम सब समझ जाएँगे। कृष्ण की आत्मा जब इस संसार में आई तो हंड्रेड परसेंट प्योर थी, परंतु जैसे जैसे आत्मा समय बीतता गया, उसके गुणों में अभाव आता गया, कमी आती गई, वो एकदम तमो प्रधान पतित काली, एकदम जिसको बाबा कहते नो कला, जीरो कला पर आ गई। हंड्रेड से जीरो तक कौन आई? आत्मा आई। ये बात हमें अच्छी तरह समझ में आ गई होगी। अब आत्मा ने शरीर बनाना है अपनी कर्म संस्कारों के आधार पर। अपने संस्कारों के आधार पर उसने अपना शरीर बनाना है। जो शरीर पहला बनाया, अब जब दूसरा शरीर लिया डेढ़ सौ वर्ष बाद लगभग, वो दूसरा शरीर पहले वाले शरीर से तो कमजोर होगा ना। तीसरा शरीर और कमजोर होगा, चौथा और कमजोर होगा, पांचवा और कमजोर होगा, छठा और कमजोर होगा। जैसे जैसे नीचे उतरती आई उसका शरीर और कमजोर और कमजोर और कमजोर होता गया। जैसे आत्मा जीरो पर आई तो उसका शरीर भी कमजोर जीरो पर पहुंच गया। अब परमपिता परमात्मा आकर इस बात को समझाते कि जैसे ये शरीर है, ये शरीर बेशक उसने दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा बनाया, परंतु हर शरीर क्या रहा? कमजोर और कमजोर और कमजोर और कमजोर। ऐसे शरीर की अवस्था कमजोर होती गई। तो आप समझ गए होंगे कि शरीर जो है वो कल्प तरु बन जाता है। जब आत्मा पवित्र बनी है हंड्रेड परसेंट, तो उसको हंड्रेड परसेंट से लेकर लास्ट तक शरीर बनाने का अवसर मिलता है। और जो आत्मा आई ही त्रेता में है तो उसे तीन युगों तक शरीर बनाने का अधिकार मिलता है। जो आत्मा आई ही का द्वापर में है तो उसे दो ही युग में शरीर बनाने का अधिकार मिलता है। जो आत्मा आई ही कलयुग के अंत में है, साल के लिए, दो साल के लिए, पांच साल के लिए, तो उसका शरीर या उसकी काया को कल्प तरु नहीं कह सकते। तो ये बात स्पष्ट हुई होगी कि आत्मा कैसे काया कल्प तरु बनाती है। आत्मा की पवित्रता के आधार पर ही निर्भर करता है कि वे किस स्टेज की आत्मा बनेगी।
सबकी काया कल्प तरु नहीं होती, परंतु जो आत्मा ज्ञान को अच्छी तरह अपने जीवन में धारण करेगी, उसकी उसका शरीर सतयुग से लेकर अंत तक बनाने की योग्यता उसमें आएगी। वो आएगी आदि में तो आदि में अपने शरीर को बनाएगी, जो आएगी मध्य में तो अपने शरीर को भी मध्य में बनाएगी, उसका शरीर पूरा कल्प नहीं बनेगा। काया कल्प तरु होना अर्थात उनको पाँच हज़ार साल तक शरीर बनाने की योग्यता मिलना। और ये काया कल्प तरु भी केवल और केवल उन्हीं आत्माओं को मिलती है जो श्री कृष्ण के साथ जन्म लेते संगम पर जन्म लेते हैं, बाकियों को नहीं मिलता। जिनके शरीर सुरक्षित रहते हैं केवल उन्हें ही कल्प तरु शरीर मिलता है। क्योंकि कृष्ण की आत्मा का शरीर पाँच हज़ार साल रहता है, बाकी जो आत्माएँ संगम पर अपने शरीर की रचना करके नहीं जाते, उनके शरीर पूरे पाँच हज़ार साल नहीं रहते, एक साल तो अवश्य कम हो जाते, अवश्य कम हो जाते हैं। एक साल हर आत्मा को परम धाम रहना है। हालाँकि कृष्ण के साथ जन्म लेने वाली, संगम पर जन्म लेने वाली आत्माएँ जो अपने शरीर को यहाँ सुरक्षित रख के जाती हैं, उनका शरीर पूरा पाँच हज़ार साल रहता है, उनका शरीर केवल कल्पतरु होता है, बाकी किसी का शरीर कल्पतरु नहीं होता। क्योंकि बाकी एक साल शरीर छोड़ करके गए, उनको वो शरीर सतयुग में नहीं मिलेगा, उनके शरीर बनाने की क्षमता में एक साल की कमी हो जाएगी। जो दो साल लेट आए, पाँच साल लेट आए, दस साल लेट आए, सौ साल लेट आए, पाँच सौ साल लेट आए, छह सौ साल लेट आए, ऑटोमेटिक उनकी काया कल्प तरु नहीं होगी।
कल्प वृक्ष पाँच हज़ार साल का है। कल्प वृक्ष अनादि और अविनाशी है। उन आत्माओं का शरीर भी अनादि और अविनाशी हो जाता है। केवल और केवल श्री कृष्ण और श्री कृष्ण के साथ आने वाली आत्माओं का शरीर कल्प तरु बनता है, बाकी किसी का भी नहीं। के और अच्छी तरह से समझना हो तो आप प्रजापिता ब्रह्मा कुमारी ईश्वरीय विश्वविद्यालय के किसी भी सेवा केंद्र पर संपर्क करेंगे। और यदि कोई प्रश्न हो तो nine two one three one zero six nine eight six पर व्हाट्सएप करेंगे। व्हाट्सएप करने से पहले एक बार इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ढाई हजार से अधिक जो आपके पास वीडियो भेजे गए हैं उन सबको देखेंगे और फिर यदि वहां आपको वो प्रश्न का उत्तर नहीं मिलता तो आप भेजें, ताकि मैं उस पर प्रश्न बनाकर उसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भेज सकूं और सभी उसे देख सके। यह आपका अधिकार भी है और सेवा में सहयोग भी। ओम शांति।